हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके YouTube channel future with ASHUTOSH में। NCERT की सीरीज चल रही है जिसमें मैं History पढ़ा रहा हूं आपको। अभी तक मैंने हड़प्पा के बारे में बहुत सारी बातें बताई हैं, आप प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं। और अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा होगा उसको क्लिक करिए, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। हड़प्पा सभ्यता की खोज, यहां से हमको पढ़ाना था। हड़प्पा सभ्यता की खोज। अब तक हमने देखा हड़प्पा सभ्यता के विभिन्न पहलुओं का विश्लेषण इस संदर्भ में किया गया कि किस प्रकार पुरातत्वविदों ने भौतिक अवशेषों से प्राप्त साक्ष्यों के माध्यम से आकर्षक इतिहास को अलग अंशों से जोड़ा। आप देख रहे हैं कि हड़प्पा सभ्यता ने किस प्रकार की, किस प्रकार से देखा गया। आगे लिखे हैं कि जब हड़प्पा सभ्यता के शहर नष्ट हो गए तो लोग धीरे-धीरे उनके विषय में भूल गए। क्या हुआ जब शहर, जब कोई शहर होता है, जैसे हड़प्पा शहर हुआ करता होगा, अब पुरानी सभ्यता मिटने के कुछ सौ सालों बाद, हजार सालों बाद लोग इसके बारे में भूलते चले गए। ऐसा हुआ था कि नहीं हुआ था। इस क्षेत्र में सहस्त्र, अ, सौ साल बाद रहना आरंभ किया। वे यह नहीं समझ पाए कि बाढ़ या मिट्टी के कटाव के कारण खेत की जुताई के समय फिर ख-, खजाने के लिए खुदाई के समय यदा कदा खरती, धरती सतह से आने वालों अपरिचित पुरावस्तुओं का क्या अर्थ लगाना है। कनिंघम, लॉर्ड कनिंघम के बारे में देखिए, डायरेक्टर जनरल कनिंघम, देखिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले डायरेक्टर जनरल कनिंघम ने 19वीं शताब्दी के मध्य में पुरातात्विक उत्खनन का प्रारंभ किया। इन्होंने प्रारंभ किया। तब पुरातत्व अवशेषों के, अ, पुरातत्वविद अपने अन्वेषणों के मार्गदर्शन के लिए लिखित स्रोतों का प्रयोग किया करते थे। अभी तक इतिहास लिखने का जो स्रोत था वो लिखित था कि कोई जैसे, अ, अभी तक अर्थशास्त्र मिल गया, जैसे कौटिल्य के अर्थशास्त्र से मौर्य वंश के शासन को बताया गया, या इंडिका से बहुत सारी चीजें ऐसी बुकें हैं जिसके बारे में लिखा गया, या अशोक के समय में अशोक के बारे में जानने के लिए उनके द्वारा लिखित गई, उनके द्वारा बनाई गई और, अ, स्तंभों से उनके बारे में लिखा गया। लेकिन ये हड़प्पा सभ्यता है जिसको पुरातत्वविदों ने अपने अनुभव के आधार पर, अन्वेषण के आधार पर बताया है। वही लिख रहे हैं कि अभी तक इतिहास का कुछ और ही मार्गदर्शन था। यहां तक कि कनिंघम का मुख्य रुचि, अ, भी आरंभिक ऐतिहासिक लगभग छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईस्वी तक था तथा इसके बाद के कालों से संबंधित पुरातत्व में थी।
आरंभिक वस्तुओं की पहचान के लिए उन्होंने चौथी से सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के बीच में उपमहाद्वीप से आए चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों द्वारा छोड़े गए लिखित वृत्तांतों का अध्ययन करके इतिहास को लिखा। कनिंघम ने अपने सर्वेक्षण के दौरान मिले अवलेखों का संग्रहण, प्रलेखन तथा अनुवाद भी किया। इसमें लिख रहे हैं कनिंघम जो मिलते थे अवशेषण अपने हिसाब से उन्होंने लिखा है, जिसको आप देख सकते हो इंटरनेट पे कनिंघम के बारे में डालेंगे आपको मिल जाएगा। उत्खनन के समय वो ऐसी वस्तुओं के खो, ऐसी पुरा वस्तुओं को खोजने का प्रयास करते थे जिनकी विचार और संस्कृत का महत्व भी था। हड़प्पा जैसी पुरा स्थल जो चीनी तीर्थ तीर्थ यात्रियों के यात्रा कार्यक्रम का हिस्सा नहीं था, क्योंकि इस टाइम यात्रा करने चीन के यात्री नहीं आया करते थे, जो आरंभिक ऐतिहासिक शहरों में भी नहीं था, कनिंघम के अवशेषण के ढांचे के उपयुक्त नहीं बैठता था। इसलिए हालाँकि हड़प्पाई पुरावस्तुएँ 19वीं शताब्दी में कभी-कभी मिलती थी और इसमें से कनिंघम तक पहुँची भी थी, फिर भी वो समझ नहीं पाए कि इन वस्तुओं की गहराई कितनी है, प्राचीनता कितनी है, इससे संबंधित इतिहास कैसा है। अभी देखिए समझ विकसित हो रही है। अभी देखिए आप एक बात मैं आपसे कहना चाहूँ, जैसे आपको कोई एक वस्तु दूं मैं, जैसे आप आपको कोई भी एक सिक्का दूं, एक सिक्का कहीं आप गिरा पा गए या खेतों में कहीं भी आपने सिक्का पुराने जमाने का पाया, तो आपके लिए वो नॉर्मल होगा, आप ये सोच के टाल दोगे कोई राजा महाराजा होंगे। ऐसे ही पहले भी हुआ करते थे, जो मिलते थे वो होता था कि मिल गया खुशी मनाते थे, उसको बेच के उसके धातु को बेच के अपना करते थे, लेकिन उसके बारे में इतिहास लिखने का किसी ने सोचा नहीं। बाद में कनिंघम को जब अवशेष मिले, उन्होंने भी शुरुआती दौर पे यही काम किया, लेकिन बाद में वो इतिहास बनाते हैं। एक अंग्रेज ने कनिंघम को एक हड़प्पाई मुहर दी, जिन उन्होंने मुहर पर ध्यान दिया तो उन्होंने ऐसे कालखंड, उन्होंने उसे एक कालखंड से जोड़ किया जिन्हें दिनांकित करने में असफल प्रयास किया। देखिए आपको एक कहानी फिर से बता रहा हूँ, जैसे किसी भी चीज की खोज होती है तो खोजने वाले से पहले बहुत सारी असफल खोजें भी होती हैं। जैसे एक उदाहरण मुझे साइंस का याद आ रहा है, डाल्टन ने परमाणु की गलत व्याख्या की, परमाणु के बारे में गलत व्याख्या की, लेकिन उन्होंने एक सीरीज स्टार्ट की कि परमाणु के बारे में जानेंगे। मैं उसमें साइंस में ले जा रहा हूँ इस बात को। वैसे ही किसी चीज़ को जानने के लिए आप पहले शुरुआत तो करिए किसी चीज़ को जानने के लिए, फिर आप जो गलत सही जो भी बोलेंगे लोग आपको गलत या सही ठहराने के लिए उस पर खोजेंगे, लेकिन श्रेय किसको जाएगा? यहाँ पे कनिंघम को जाएगा। ऐसा इसलिए था क्योंकि कई और लोगों को इस तरह का कुछ मिला था, मानना था कि भारतीय इतिहास का प्रारंभ गंगा घाटी पे पनपे शहरों के साथ हुआ था। अभी तक इतिहास जो था वो कह रहे हैं कि गंगा घाटी में पनपे शहरों के हिसाब में किया जाता था।
लेकिन अब देखिएगा, गंगा घाटी के अलावा नया शहर खोजा जा रहा है, नवीन प्राचीन सभ्यता। कालांतर में, यहाँ से पढ़ते हैं, कालांतर में बीसवीं शताब्दी बीसवीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में दयाराम साहनी जैसे पुरातत्वविदों ने हड़प्पा मुहरों की खोज करके हड़प्पा मुहरों की खोज निकाली। दयाराम साहनी ने हड़प्पा जैसे दयाराम साहनी ने हड़प्पा शहर की खोज की, वहीं राखल चंद बनर्जी ने मोहन मोहनजोदा मोहनजोदड़ो की खोज की। हम कहाँ थे हम लोग? दयाराम साहनी ने खोज की। ऐतिहासिक स्तरों पर से कहीं अधिक प्राचीन संबंध को प्रकट किए इन्होंने, ठीक है। अब इनके महत्व को समझा जाने लगा। अब देखिए धीरे धीरे बढ़ने लगा। एक अन्य पुरातत्वविद राखल दास बनर्जी ने हड़प्पा से मिली मुहरों के समान मुहरें मोहनजोदड़ो से खोजी और अनुमान लगाया कि ये दोनों सभ्यता एक ही सभ्यता के समय की हैं। 1924 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के director general Mars general Marshall ने, जॉन मार्शल ने पूरे विश्व के समक्ष सिंधु घाटी सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता जो कि एक नई सभ्यता थी की खोज को बताया। पूरे विश्व के सामने एक नई सभ्यता का, नई सभ्यता की घोषणा की। लिखते हैं जैसा कि किताबों में, इन किताबों में लिखा गया है। मार्शल ने भारत को जहां पाया था उसके तीन हजार वर्ष पीछे छोड़ दिया, ऐसा इन्होंने लिखा है इसमें, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। मेसोपोटामिया के पुरातत्व पुरास्थलों से हुए उत्खननों से हड़प्पा पुरास्थलों के पर मुहरों जैसे पर पहचानी न जा सकी। अब देखिए, अब ये सभ्यता लिख रहे हैं, देखिए यहाँ पे, यह भी यह भी कि वह मेसोपोटामिया के समकालिक थी। ये जो हड़प्पा नया सभ्यता की खोज, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज हो गई, ये मेसोपोटामिया सभ्यता मेसोपोटामिया सभ्यता के समकक्ष थी, मेसोपोटामिया सभ्यता के सम। अब देखिए ये जो जॉन मार्शल थे, यहाँ पे लिखा भी गया, जॉन मार्शल के कार्यकाल वास्तव में भारतीय पुरातत्व के लिए एक व्यापक परिवर्तन का समय था। इन्होंने कई चीजों को खोज की, यहाँ पे आपको लिखा गया है, आप इसको देख सकते हो। ये फिलहाल बहुत ज़्यादा पूछा नहीं जाता, इसलिए मैं इसको वो करता हूँ। अब आते हैं इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे देख, अब इसके आगे आप देखिएगा, इसके आगे जो भी है, अब मैंने जो एक वीडियो बनाया था हड़प्पा का, हड़प्पा का मैंने तीन वाइट बोर्ड पे आज के दो साल पहले ही मैंने अपडेट किया है, उसको भी लिंक मैं डाल रहा हूँ, उसमें बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने बताया है। NCERT में बस इतना ही है, छोटा वीडियो बना रहा हूँ, उम्मीद कर रहा हूँ आपको अच्छा लगेगा और उस वीडियो को आप ज़रूर जाके देखिएगा, देखेंगे अच्छा लगेगा। धन्यवाद।